ओम शांति। भारत में शिव जयंती का या कहो शिवरात्रि का त्यौहार बड़े धाम धूम से मना रहे हैं। तो शिव जी के ऊपर आप देखते हैं, जब शिवलिंग है उसके ऊपर तीन रेखाएं की है, वो तीन रेखाएं हैं क्योंकि भगवान त्रिमूर्ति है और भगवान है वो त्रिलोकीनाथ है। शिव जी को त्रिलोकीनाथ भी कहेंगे क्योंकि स्थूल वतन, सूक्ष्म वतन और मूल वतन तीनों की बात वो जानते हैं। उनको त्रिकालदर्शी भी कहते हैं क्योंकि तीनों कालों को जानते हैं। इसलिए शिव जी के ऊपर बेलपत्र भी चढ़ाते हैं तो कोशिश करके तीन पत्र साथ में होते हैं। तो शिव का अर्थ है कल्याणकारी और शिव बिंदु भी कहते हैं। तो परमात्मा है निराकार और निराकार होने के कारण आज सब उनको जानते नहीं और पहचानते नहीं और कई प्र-, प्रकार की मान्यता उनके बारे में है। और भारतवासी विशेष देवी देवताओं को भी भगवान समझ बैठे हैं, परंतु वास्तव में भगवान एक है, निराकार है, अजन्मा है, अकर्ता है, अभोक्ता है। तो शिव जी है, उनका जन्म नहीं है, न मरण है, न कर्तव्य करते हैं, न कर्तव्य का फल भोगते हैं। इसलिए अजन्मा, अकर्ता, अभोक्ता कहेंगे। शिव परमात्मा है वो परम आत्मा है। हम आत्मा है ज्योति बिंदु है और शिव है ज्योति बिंदु, परंतु परम है, सबसे श्रेष्ठ है, इसलिए परम आत्मा उनको कहेंगे। तो परमात्मा हम सब आत्माओं के पिता है और परमात्मा हमारे साथ अनेक प्रकार के संबंध निभाते हैं। पिता के रूप में वो हमारी वर्षा देते हैं, माँ के रूप में हमारी पालना करते हैं, टीचर के रूप में हमें पढ़ाते हैं, गुरु के रूप में हमें सद्गति देते हैं, गाइड बनकर हमें परमधाम और सतयुग का रास्ता दिखाते हैं। लिबरेटर होने के कारण हमें दुख और अशांति से लिबरेट करते हैं। तो वो मुक्तिदाता, जीवन मुक्तिदाता, सद्गतिदाता, लिबरेटर, गाइड और परमात्मा है, सब गुणों का भंडार है या सर्वशक्तिवान कहें तो परमात्मा है प्रेम का सागर, आनंद का सागर, सुख का सागर, शांति का सागर, दया का सागर। तो इसलिए सागर के रूप में सर्व खजानों से भरपूर है और सब बच्चों को देते रहते हैं। तो वो हमें वर्षे के रूप में मिलता है परमात्मा से। तो शिव जी है वो ब्रह्मा विष्णु शंकर के भी रचता है। जब किसी का भी परिचय पूछते हैं तो उनको पूछते हैं आप कहाँ के रहने वाले हो, तो परमात्मा है वो परमधाम का रहने वाला है। सूर्य चांद तारागण से परे ब्रह्म तत्व में रहते हैं। परमात्मा इस धरा पर अवतरित होकर अपना कर्तव्य कराते हैं और उनका कर्तव्य है ब्रह्मा के द्वारा ज्ञान देकर नई सतयुगी दुनिया की स्थापना, फिर विष्णु के द्वारा इस दुनिया की नई दुनिया की पालना कराएंगे और शंकर के द्वारा पुरानी दुनिया का विनाश। तो ये परमात्मा अपना कार्य ब्रह्मा विष्णु और शंकर के द्वारा कराने वाले हैं। तो इसलिए हम कहेंगे भगवान है, शिव जी है, करण करावनहार है। तो परमात्मा शिव जी जो कि हमारे परम पिता है, वो अभी अपना ये जो श्रेष्ठ कार्य है उस कार्य में हमें अपना मददगार बनाते हैं, ताकि हम भी उनकी मदद करके इस कार्य को आगे बढ़ाए। क्योंकि जब तक हम परिवर्तन नहीं होंगे जग परिवर्तन नहीं होगा। तो हमारे परिवर्तन से दुनिया भी परिवर्तित हो जाएंगी। तो इसलिए शिव जी का कार्य है कलयुगी दुनिया को नई सतयुगी दुनिया बनाना। ओम शांति।